भारती किसान यूनियन ने रेल्वे स्टेशन पहुचकर विरोध प्रतर्शन करते हुए एक ग्यापन रेल्वे अधिकारियोतों सौपान। यूनियन ने जानकारी देते वे बताया कि आधम ने रेल्वे स्टेशन मास्टर को ये ग्यापन दिया है। पुरानी है, रेल्वे के इंजन दस साल पुराने हैं। तो हमने ग्यापन देकर ये कहा है कि NGT का जो ओडर है आप उसको मानिये और आप भी इन ट्रेन के इंजनों को बदलिये। दस साल से पुराने हिंजन का संचालन हम यहां से नहीं होने देंगे। अगर ट्रेक्टर पर कारवाई होगी तो रेल्वे पर भी कारवाई होगी। जो दूसरे तमाम विभाग हैं अगर वो भी इस आदेश का पालन नहीं करते तो उन पर भी कारवाई होगी। और जब हुपार एट्रेक्टर बंद हो रहे हैं तो हम विभाग ये गाड़िया भी पकड़कर बंद कराएंगे। आज हमने रेल्वे इस्टेशन मास्टर मुझे फरनागर को ये ग्यापन दिया है कि जो एंजीटी का राष्ट्य अरित्प्राधिकरन का ओडर है और सुप्रीम कोट ने भी उसके अनुपालन के आदेश दिये हैं कि 10 साल पुराने जो डीजल वान है उनके संचालन पर रोक लगाई जाए तो उसमें ओक हारा कि यहां के ओथर्टी है वो केवल जो है आम जनता को प्रेसान कर रही है आम आज किसानों के ट्रैक्टर पकड़े जा रहे है छोटी छोटी गाड़िया पकड़ी जा रही है रेल्वे उस भी नियम का पालन नहीं कर रहा है पीड़वलोड के इंज़न बदलिये, 10 साल से पुराणे इंज़न का संचाला नहीं से नहीं होने देंगे, अगर हमारे ट्रेक्टरू पर कारवाई होगी, तो रेलवे प भी कारवाई होगी, और जो दूसरे तेमामी बाग हैं, अगर वो भी साधेश का पालन नहीं करते, तो जब हमारे ट्र झाल